So hi guys, this is Vijay Mishra, your constant guide. Welcome back to the channel. देखिए अभी क्या है ना कि आप सोच रहे हो सर ये मेंस का वीडियो क्यों लेके आ रहे हैं। ऐसा है अर्लियर टोल्ड you कि जैसे मैंने पहले ही बता रखा है आपको कि जो आपका मेंस होता है ना, तो प्री के एग्जाम के बाद मेंस के लिए बहुत ही कम टाइम मिलता है, मैक्सिमम 20 से 25 दिन का टाइम मिलता है। सो, आपको साथ ही साथ मेंस की तैयारी भी करनी होती है, राइट। अभी मैंने आप लोग को प्री का बता दिया था कैसे कैसे करना है। अभी क्या करना है कि आपको मेंस भी साथ में उसको इंक्लूड करना है, राइट। फिर हफ्ते में किसी भी तरह टाइम निकाल के आपको मेंस के लिए भी टाइम देना है, राइट। आप कहोगे सर मेंस में क्या क्या आता है? मेंस में आती है आपकी ये सारी चीज़ें, मैंने आप लोग के लिए लिस्ट आउट कर रखा है, राइट। अब इसमें है क्या, स्टार्ट करते हैं पजल से। मैं आपको ये बताऊंगा कि कहाँ कहाँ से करना है, सोर्स क्या होगा और कैसे कैसे आपको करना है, किन चीज़ों को करना है, किन चीज़ों को स्किप कर सकते हो। इसमें एक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, जिसका पूरा Reasoning होता है ना मेंस का, तीन पोर्शन में डिवाइड होता है। एक तो आपकी पजल्स आती हैं, ठीक है। अब इसमें दो टाइप की होती है, एक तो सिंपल वाली होगी, ईजी वाली। ईजी वाली क्या होता है, जैसे प्री में आता है ना उसी पैटर्न की होगी, एक दो वेरिएबल होगा आपका, आराम से बन जाएगा। हार्डर वाली क्या होती है कि बहुत बड़ी पजल होती है और वो दो दो मार्क्स की होती भी है, ठीक है, और उसको करने में टाइम लगता है, दस से दस से बारह मिनट लग जाता है एक पजल करने में। तो वो जो है आपको दस बारह नंबर देती भी है फिलहाल। फिर आपके आते हैं ये वाले portion, miscellaneous topics. Miscellaneous topics मतलब जो आप पढ़े होते हो ना स्टार्टिंग में प्री में, वही चीज़ आती है, बस कोडिंग डिकोडिंग के फॉर्म में या थोड़ा सा और टफ करके आती है, ठीक है। लाइक ब्लड रिलेशन आएगी, इनइक्वालिटी आएगी तो कोडेड इनइक्वालिटी आएगी, ठीक है। इनपुट आउटपुट आएगा, लेकिन इनपुट आउटपुट के साथ साथ में कुछ और भी लगा देंगे वो, ठीक है, समझ में आ रही बात। कोडिंग डिकोडिंग कर देंगे with direction sense, coding decoding वाला रहेगा क्वेश्चन, उसमें डायरेक्शन सेंस भी डाल देंगे। स्टेटमेंट बेस्ड, बड़ा स्टेटमेंट आएगा कि ये ऐसा है ये ऐसा है, उस पर आपको एक आ, कुछ क्वेश्चन देंगे, वो सॉल्व करना होगा। तो एक तो आते हैं ये वाले, इनको मैं डालता हूँ मिसलेनियस में, और एक आता है आपका क्रिटिकल Reasoning का ये वाला पूरा पोर्शन, ठीक है, जिसमें आपको कोर्स ऑफ एक्शन आ जाता है, अरेंजमेंट वाले क्वेश्चन आ जाते हैं, अजम्पशन बेस्ड आ जाते हैं, स्टेटमेंट कंक्लूजन वाले आ जाते हैं, ठीक है। तो ये सारे इस तरह से टॉपिक्स हैं। अच्छा, अब देखो मैं स्टार्ट करने से पहले एक एक और क्वेश्चन पूछते पूछते हो आप लोग कि जो पजल्स है सर, कि क्या बिना पजल्स के ये एग्जाम निकल सकता है? तो देखो मैं आपको एक चीज बताता हूं, बिना पजल्स का सीन ये है ना कि एग्जाम के डे हो सकता हो कि पजल्स आपको सॉल्व ना करनी पड़े, बिना पजल से आपका काम बन जाए, क्योंकि और जो चीजें हैं वो आपकी देखी हुई हैं और जब आप उनको आप कर रहे हो तो लगातार हुए जा रही हैं। लेकिन अगर ऐसा हुआ कि जो ये रिमेनिंग चीजें हैं लाइक क्रिटिकल Reasoning और ये सब ना, ये सब बहुत ही टफ आ गई, बहुत ही नया पैटर्न की आ गई, तो आपको उस समय फिर कोई बचाने वाला नहीं होगा। तो उस समय अगर आप पजल्स किए रहोगे तो वो आपको बचा लेगी।
इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि आपको छोड़ के नहीं जाना। एग्जाम के दिन हो सकता हो कि आपका बिना पजल के या फिर बिना इसके हो जाए। मैं आप बिलीव नहीं करोगे, मुझे याद है अपने, मैंने पीओ के मेंस में, SBI PO के मेंस में मैंने पजल्स की थी, क्योंकि पजल्स मैं करता था, और ये वाले पोर्शन में से शायद एक या दो सिर्फ क्वेश्चन किया था। तो अगर देखा जाए तो मेरा इसके बिना मेरा पजल से हो गया था, ठीक है। लेकिन तैयारी मैं सबकी करके गया था, क्योंकि ये सब पोर्शन थोड़ा टफ लग रहे थे मुझे, तो मैं पजल्स को मैंने पिक किया था। बात समझ में आ गई? तो करना आपको दोनों है, ये चॉइस आपके पास नहीं होगी कि आप स्किप कर सकते हो। एग्जाम के दिन देखा जाएगा, हो तो बिना पजल्स के हो जाए, हो सकता हो कि इसके बिना हो जाए, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। अभी करना कैसे है इसको, पजल्स करना है आपको। अच्छा, सोर्स क्या होना चाहिए? सोर्स मैं आप लोग को हमेशा बताता हूँ, आप यूट्यूब से सीख लो या फिर किसी भी ऑनलाइन कोचिंग जहाँ से जुड़े हुए वहाँ सीख लो, फिर प्रैक्टिस कर लो। प्रैक्टिस के लिए या तो कोई बुक रख लो, या तो मैं गाइडली की पीडीएफ आप लोग को रिकमेंड करता हूँ, जिन लोग के पास है अच्छा है, जिन लोग के पास नहीं है नीचे लिंक दी है, आप लोग जाके उसको देख सकते हो। और तीसरा आपका होगा मेंस के मॉक। जो मेंस लेवल के आप मॉक लगाते हो ना, वो आपको बहुत सिखाते हैं, ये बात याद रखना। और ये प्रैक्टिस छोड़ दो कि मॉक को सबमिट करके लगाने वाली आदत, मॉक मॉक को पूरा तीन घंटे लगाओ, क्योंकि प्रेशराइज सिचुएशन में जब आप उसको करोगे तो करने की एक आदत बनती है और नई नई चीज़ें सीखने को मिलती हैं। और जब सबमिट कर देना तो जो वो सारे मॉक्स है ना, मतलब जो आपको नए नए सारे ये टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे, हर क्वेश्चन को जरूर लगाना, क्योंकि हर टाइप का क्वेश्चन आपको कोई नया कुछ सिखा के जाता है, राइट। तो इस तरह से आपको प्रैक्टिस करनी है यूट्यूब, पीडीएफ से, और तीसरा आपको करना है किससे, मेंस के मॉक से। Now coming to individual section, puzzles की बात करूँ, ठीक है। तो इनको सीखना कैसे है, इनको सीखना कैसे दो तीन जगह से है। एक तो अंकुश लावा की मेंस लेवल की पजल लिस्ट है, प्ले लिस्ट है, उससे देख लो। दूसरा आप क्या कर सकते हो कि यूट्यूब पे ऐसे डालो कि mains level puzzle for bank exams, तो और भी जो टीचर्स हैं लाइक पुनीत सर वगैरह और जो और भी हैं मुझे नाम नहीं याद है, तो उन सबसे बस जाके सीख लो, क्योंकि हर टीचर आपको नया नया कुछ सिखा देगा, ठीक है। और फिर आप प्रैक्टिस ढेर सारी करो, जो गाइडली की पीडीएफ में बता रहा हूँ आप उससे प्रैक्टिस कर सकते हो। आपके पास कोई बुक है तो आप बुक से प्रैक्टिस कर सकते हो, जिससे भी है प्रैक्टिस करो ढेर सारा। फिर फिर एक आता है ये वाला portion, coding decoding with direction sense, input output. इसमें क्या होगा ना, देखो कि कुछ नया वो कर देंगे, ठीक है। तो इनपुट आउटपुट में क्या कर देंगे, मान लो को साथ में लगा दिया, स्टेटमेंट बेस्ड आ गए, तो ये वाला पोर्शन कहाँ से करना है, ये वाला पोर्शन भी आपको जैसे यूट्यूब से करना है, ठीक है। पॉइंट पे अंशुल सैनी सर, तो वो ये वाला पोर्शन बड़ा अच्छा पढ़ाते हैं, उनका उनसे मैंने ये सब सीखा था। तो इनपुट आउटपुट देख लेना उनसे, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन देख लेना, coding decoding with direction sense, क्योंकि एग्जाम में डायरेक्टली नहीं आने वाला, वो कुछ ना कुछ मिला के आ जाएगा। अच्छा, इसमें एक छोटी सी चीज़ मैं और ऐड करना चाहूँगा कि देखो होता क्या है ना कि जैसे मान लो आपको कोई टॉपिक नहीं समझ में आ रहा, आप सोचोगे सर आप वो कहाँ से पढ़े हैं, वो आपने नहीं बताया।
आप जब मेंस का मॉक लगाते हो आपको नए नए टाइप ऑफ क्वेश्चन मिलते हैं। जो भी नया क्वेश्चन मिला जो कि समझ में नहीं आ रहा है, उस क्वेश्चन का टॉपिक जाओ यूट्यूब पे टाइप करो और किसी से भी पढ़ लो। लास्ट में आता है आपका क्रिटिकल Reasoning. तो क्रिटिकल Reasoning के लिए मैं हमेशा बोलता हूँ, जो अब अभी क्या है कि शायद और भी टीचर ने पढ़ाया होगा, लेकिन आपको करना कैसे है, एक तो मेरिट स्टैंड की प्लेलिस्ट है, उसको आप पढ़ लो, उससे पूरा सीख लो, वो मैं आपको नीचे लिंक में दे दूंगा। तरह से होते हैं, इनको करने का अप्रोच क्या होना चाहिए वो आप वहाँ से सीख लो, और फिर ढेर सारा प्रैक्टिस करो, किससे, पीडीएफ से और प्लस मेंस के मॉक से, ठीक है। अच्छा, इसको ना क्रिटिकल Reasoning को आप क्या करो, जब ये वहाँ पे मेरिट स्टैंड की प्लेलिस्ट से देख लो तो आपका बेसिक फंडा क्लियर हो जाएगा। उसके बाद यूट्यूब पे जाके एक दो टीचर से आप और पढ़ सकते हो, तो आपको थोड़ा सा वैरायटी मिल जाएगी। बात समझ में आ गई? तो ये पजल्स, ये मिसलेनियस टॉपिक्स और ये क्रिटिकल Reasoning, ये भी आप साथ में करते रहो। अभी हफ्ते में एक जो है आपको वीक में एक जो है मेंस का मॉक देना है, ठीक है। तो याद रखना 45 क्वेश्चन आते हैं, 60 मिनट्स करने होते हैं। मेंस का जो पोर्शन होता है उसमें Reasoning का काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है, तो इस तरह से बनाओ, ठीक है। बाकी ये भी जो है ये मैं सीरीज चला रहा हूँ मेंस की पूरी, इसके चारों वीडियोस कल परसों तक आ जाएंगी। हाँ बाय, फिर रखते हैं यहीं पे, ख्याल रखना, have a great day, thanks for watching.